देश भर के लाखों कर्मचारियों और पेंशन भोगियों का हमारे YouTube channel National Jagat पर हार्दिक स्वागत है। कर्मचारियों और पेंशन भोगियों का महंगाई भत्ता और महंगाई राहत 50 फीसदी होने के बाद कर्मचारी वर्ग की निगाहें इसी ओर हैं कि क्या उनका महंगाई भत्ता अब बेसिक में मर्ज होगा। और यहाँ पर इस वीडियो में हम आपको 100 परसेंट सही, सटीक फैक्ट के साथ पूरी जानकारी बताने वाले हैं कि आपका महंगाई भत्ता बेसिक में मर्ज होगा या नहीं होगा। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखें, पूरा देखें और ध्यान से पूरा देखने के बाद आपको लगता है कि वीडियो अच्छा है तो वीडियो को लाइक कर देवें। तीन तरह से आपको यहाँ पे हम समझाने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले मीडिया की खबरें आपको दिखाएंगे, मीडिया की खबरों में वर्तमान में क्या चल रहा है आपके महंगाई भत्ते के बेसिक में मर्ज होने को लेकर। उसके बाद में दो नंबर पे हम बात करेंगे कि जब महंगाई भत्ता बढ़ा था उस समय जब सरकार से सवाल पूछा गया कि क्या महंगाई भत्ते को बेसिक में मर्ज किया जाएगा तो सरकार के द्वारा क्या जवाब दिया गया। वहीं तीसरी जो बिंदु है उसमें हम आपको बताएंगे कि डीए मर्ज को लेकर पांचवें और छठे वेतन आयोग में क्या रिपोर्ट थी और डीए मर्जर ऑर्डर जो है पुराना ऑफिस मेमोरेंडम है वो भी आपको दिखाएंगे। आपको उन्नीस सौ छियानवे से लगाकर अब तक की जो डीए टेबल है वह भी बताएंगे और पूरी तरह से क्लियर कर देंगे कि आपका डीए बेसिक में मर्ज होगा या नहीं होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले मीडिया की खबरों से। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप जब गूगल में सर्च करेंगे महंगाई भत्ता बेसिक में मर्ज होगा या नहीं, तो यहाँ पर आपको कई तरह की जो अपडेट मिलेंगी, जिसमें साफ बताया गया है कि जुलाई 2024 के लिए महंगाई भत्ते की दर तय करने से पहले सरकार 50% फीसदी डीए को बेसिक में मर्ज करने को मंजूरी दे सकती है। ये जी बिजनेस की न्यूज़ है, जिसमें बताया गया कि केंद्रीय कर्मचारियों का डीए बढ़ने के बाद अब बेसिक सैलरी है उसको बढ़ाया जाएगा और उसमें डीए मर्ज किया जाएगा। आगे आप इसी तरह से देखेंगे तो जी बिजनेस की ही एक और न्यूज़ मिलेगी आपको, जिसमें कहा गया है कि 50% तो हो गया, अब शून्य होगा डीए। यानी मीडिया खबरों की बात करें तो मीडिया खबरों में ये बताया गया है कि आपका महंगाई भत्ता है ये बेसिक में मर्ज होगा। और यहाँ पर जब इस तरह की खबरें आती हैं तो कर्मचारी वर्ग जो है ये इस तरह से उम्मीदें लगाता है कि उनका महंगाई भत्ता अब बेसिक में मर्ज होगा। लेकिन अब बात करते हैं दूसरी, जिसमें पीयूष गोयल ने जो कैबिनेट ब्रीफिंग की थी उस समय एक पत्रकार के द्वारा जब पूछा गया कि सातवें वेतन आयोग के अनुसार 50% फीसदी डीए होने के बाद क्या इसे बेसिक में मर्ज किया जाएगा, तो पीयूष गोयल ने क्या कहा।
Uh, uh, hello, sir. This is Rishi from Business Line. Sir, now since DA has gone to 50% of basic, for the next revision exercise, would DA be merged with the basic pay, sir?
That is a decision that the pay commission takes at the appropriate time.
Sir, Seventh Pay Commission has already indicated on this, so that's why, sir.
For the present, the cabinet has decided, A, the increase of 4%, and since the increase has gone up to 50%, the consequential increase in HRA, which will now increase from 9 to 10%, from 18 to 20%, and 27% to 30%. Similarly, gratuity upper ceiling will increase to 25 lakhs, and all the other benefits that were being received, they will all go up by 25%. So those will be the consequential changes of this increase in 4%.
तो पीयूष गोयल के द्वारा ये बताया गया है कि वेतन आयोग की सिफारिशों के अनुसार कार्य किया जाएगा। इसमें ना तो उन्होंने ये कहा कि इसको मर्ज किया जाएगा और ना ही उन्होंने मर्ज करने से मना किया है। यानी कुल मिलाकर कहें तो उन्होंने बस इतना कहा है कि आपका डीए पचास प्रतिशत हुआ है, इससे एचआरए बढ़ेगा, इससे आपके अदर अलाउंसेज बढ़ेंगे, लेकिन मर्ज करने को लेकर उन्होंने कुछ नहीं कहा है। यानी कुल मिलाकर गोलमोल सा जवाब यहाँ पे दिया गया है। अब बात करते हैं तीसरी, पांचवें और छठे वेतन आयोग में क्या कहा गया था और क्या उस समय का ऑर्डर था, आइए देखते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पांचवें वेतन आयोग में ये ज़रूर कहा गया था कि जैसे ही 50 प्रतिशत डीए हो जाता है उसको बेसिक में मर्ज किया जाएगा। इसको लेकर 27 फरवरी 2024 को डीए मर्जिंग का जो ऑर्डर जो निकला था, जो कि 1 जनवरी 2004 से इफेक्टिव हुआ था, वह ऑर्डर आपको दिखाते हैं। ये आपके सामने पुराना ऑफिस मेमोरेंडम है जिसमें ये जो 50 प्रतिशत महंगाई भत्ता, महंगाई राहत होने के बाद इसको बेसिक में मर्ज करने को लेकर जारी किया गया था 1 मार्च 2004 को, और ये एक जनवरी, सॉरी, एक अप्रैल 2004 से ये इफेक्टिव था। इसके तहत यहाँ पे जो डीए है उसको मर्ज किया गया था। बहुत लंबा चौड़ा ऑर्डर है जिसमें बिल्कुल एक एक बिंदुओं को अच्छी तरह से समझाया गया है। वहीं पर भारत सरकार का ही ये 7 जून 2004 का ऑफिस मेमोरेंडम है। इसमें भी डीए को बेसिक में मर्ज करने को लेकर जो एग्जाम्पल के द्वारा यहाँ पे बताया गया है किस तरह से बेसिक में डीए को मर्ज किया जाएगा। तो यहाँ पे इसका मतलब पूरी तरह से क्लियर हो जाता है कि पांचवें वेतन आयोग की सिफारिशों में डीए को मर्ज करने को लेकर जो सिफारिशें की गई थी उसके अनुसार डीए को मर्ज किया गया था। अब आपको बता दें कि छठे वेतन आयोग में इस तरह की कोई सिफारिश नहीं की गई थी। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो सिक्स्थ पे कमीशन है उसमें इस तरह की सिफारिश नहीं की गई थी कि डीए को बेसिक में मर्ज किया जाए। तो इसी वजह से आपको फिर से दिखाते हैं डीए की टेबल। जब आप इस टेबल में देखेंगे तो यहाँ पर आपको डीए बढ़ता हुआ आपको नजर आएगा और एक जगह आपको डीए मर्जर लिखा हुआ आएगा, बाकी आपको कहीं भी डीए मर्जर लिखा हुआ नहीं आएगा। आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको डीए मर्जर लिखा हुआ है। यहाँ पर 1 मार्च 2004 के बाद में जो डीए है उसको मर्ज कर दिया गया था 1 अप्रैल से। उसके बाद ही आप यहाँ पे देखेंगे तो कहीं पर भी आपको डीए मर्जर का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, यानी उसके बाद में डीए को मर्ज नहीं किया गया था। अब बात करते हैं सातवें वेतन आयोग में इसको लेकर क्या कहा गया है। तो आप इसको देखेंगे तो आगे इसमें मिलेगा कि 7th pay commission has also not made any such recommendation, यानी सातवें वेतन आयोग ने भी ऐसी कोई सिफारिश नहीं की है। He said which clearly means no automatic merger, यानी सातवें वेतन आयोग ने कहा है कि ऑटोमेटिक रूप से डीए को मर्ज नहीं करना चाहिए। This also means next installment of DADR will not start from zero but it will continue 50, 52, 53, 54%, यानी जो डीए है ये ज़ीरो नहीं होगा, ये बावन, तिरपन, चौवन फीसदी की तरफ आगे बढ़ेगा और अब आपका महंगाई भत्ता है ये बेसिक में मर्ज नहीं होगा। जानकारी अगर आपको सही, सटीक और समझ में आई हो, बिल्कुल फैक्ट के साथ में आपको सही लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।